सल्मान खान और उनकी एक्स गल्फेंट कैटरीना कैट जल्द ही बड़े परदे पर नजर आने वाले हैं सुपरेट फिल्म एक था टाइगर का सिक्वल टाइगर जिन्दा है में सल्मान और कैट एक साथ दिखेंगे यह फिल्म 2017 में क्रिस्मस पर रिलीज होगी फिल्म के लोगों का फुर्स लुक जारी कर दिया गया है जिसमें सल्मान ठीक वैसे ही नजर आरहे हैं जिसे फिल्म एक था टाइगर में पोस्चर में फिल्म के रिलीज डेट के अलावा टैग लाइन दी गई है देयर विल बी पीस खबरों की माने तो इस फिल्म में सल्मान 70 वर्श्य व्यक्ति का किरदार निभाएंगे इस फिल्म का निर्देशन अली अबास जफर कर रहे हैं फिल्म में कैटरिना पहले की तरः पाकिस्तानी एज़न्ट का किरदार निभा रही है आपको बता दें कि अभिनेता सलमान खान इन दिनों फिल्म ट्यूब लाइट के शुटिंग कर रहे हैं और माना जा रहा है कि इस हफते से ही फिल्म टाइगर जिन्दा है कि शुटिंग शुरू हो जाएगी ब्रेकप के बाद सलमान और कैटरीना पहली बार परदे पर नजर आने वाले हैं सलमान और कैटरीना की जोड़ी को वैसे तो दर्शकों ने खुब पसंद किया है लेकिन ब्रेकप के बाद इस जोड़ी को परदे पर कितना पसंद किया जाता है यह देखना दिल्चस्प होगा देखते रेज़ टीवी लाइट